हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपकी YouTube channel my IGNOU solution में। एंड मैं प्रेरणा सिंह आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी BLI 223 organising and managing information के फ्री Solved Assignment 20 से 21 तक के लिए, यानी कि जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है, ये असाइनमेंट केवल उन स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आपको इन असाइनमेंट का PDF चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए, कांटेक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। एंड अदरवाइज जब मैं आपको सॉल्व असाइनमेंट दिखाऊं तो आप वीडियो को पॉज करके आप उन असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं अपने free solve assignment. So students, BLI 223 organising and managing information के आपकी असाइनमेंट है। एंड स्टूडेंट्स, आपकी जो असाइनमेंट है ये आपके 70 मार्क्स के है। टोटल 70 मार्क्स का आपका असाइनमेंट है। और यहाँ पे एक नोट दे रखा है, आंसर ऑल क्वेश्चंस, यानी कि आपको सभी क्वेश्चंस के जो आंसर हैं वो आपको लिखने हैं। कोई सा भी क्वेश्चन आप नहीं छोड़ सकते, सभी क्वेश्चनों को आपको अटेम्प्ट करना है। तो ये देखिए, आपके जो असाइनमेंट है वो दो पार्ट में डिवाइडेड हो रखे हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2। ये देखिए, तो पहले मैं आपके साथ पार्ट 1 जो है वो डिस्कस कर लेती हूँ। Answer the following question is not more than 500 words, यानी कि आपको पार्ट 1 में आपको टोटल 4 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जो आपके 10-10 मार्क्स के हैं और इनके आंसर आपको 500 वर्ड्स में देने हैं। ठीक है, तो आपका जो पार्ट 1 है वो आपका टोटल 40 मार्क्स का बनता है। एंड अगर पार्ट सेकंड को अगर हम देखें तो उसमें आपको टोटल 6 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो आपके 5-5 मार्क्स के हैं और ये आपके टोटल 30 मार्क्स का है। तो आपका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को मिला के आपका जो असाइनमेंट बनता है वो आपका 70 मार्क्स का बनता है। अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोग क्या करते हो, आपको जितनी वर्ड लिमिट बोली गई है आप लोग उसे ज़्यादा वर्ड लिखने की कोशिश करते हो। ठीक है, उसे ज़्यादा वर्ड लिखने की या फिर उससे ज़्यादा पेजेस फिल करने की कोशिश करते हो, क्योंकि आप लोग ये सोचते हो कि मैं जितने पेजेस भरूंगी, मैं जितने वर्ड्स लिखूंगी, मुझे उसके अकॉर्डिंग मार्क्स मिलेंगे। तो ये मैटर नहीं करता कि आपने कितने पेजेस भरे, आपने कितने वर्ड्स आपने फिल करे हैं, लेकिन मैटर ये करता है कि आपको जितनी वर्ड लिमिट बोली गई है उतनी वर्ड लिमिट में आपने अपने आंसर को कितना बेस्ट देने की कोशिश करी है। ठीक है, तो जितना आपको वर्ड लिमिट बोली गई है उतनी ही वर्ड लिमिट पे आप अपने आंसर को लिखें और कंटेंट के साथ बेस्ट कंटेंट दें उसमें, और टू the point आपका आंसर दे, करेक्ट आंसर। कोई सा भी टॉपिक ऐसा ना हो जो आपकी क्वेश्चन से रिलेटेड ना हो, जो आपकी क्वेश्चन में बोला गया है उसी से रिलेटेड अपने आंसर को यहाँ पे एक्सप्लेन करें। ओके, तो अब हम चलते हैं इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशन पर और देखते हैं कैसे हमने अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करा है।
तो ये देखिए स्टूडेंट्स, आपका पार्ट 1 है जिसको आपको 500 वर्ड्स में इन क्वेश्चंस के आंसर आपको एक्सप्लेन करने हैं। तो आपका क्वेश्चन नंबर 1 है, explain a normative and fixed system of classification, discuss with examples their historical development, main classes, notation and extent of use. And question number 2 है आपका, what is MARC, explain the structural design of a MARC record giving an example. So students, अगर आप चाहें तो आप इन सॉल्यूशंस को आप लिख भी सकते हैं, क्योंकि आपके यहाँ पे जो ये जो असाइनमेंट हमने दिए हैं सॉल्व करके, ये आपको बेस्ट मटेरियल हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे आपको आपके असाइनमेंट में और आपके आने वाले एग्जाम में आप बहुत ही अच्छे मार्क्स आप ला पाएँ। ये देखिए आपका थर्ड क्वेश्चन है, define an indexing language, state its different types, discuss how different types of relations are represented in a thesaurus. And आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, explain the concept of interoperability, how is it achieved, discuss the protocols for interoperability. और यहाँ से आपका सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है जिसके आंसर्स आपको 250 वर्ड्स में देने हैं। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 है, discuss the need for ISBD, describe the structure of an ISBD record.
ये देखिए आपका question number 2, explain the problems of cataloging non-book material. Show by an example how is a video catalog according to AA CR 2R. And question number 3 है आपका, what is keyboard indexing, explain its various versions. And question number 4 है आपका, what is an online catalogue, discuss its characteristics and advantages. And question number 5 है आपका, what is postulational approach, discuss the canons for errors giving examples. And question number 6 है आपका, what is ontology, discuss in different types. So students, यहीं पे आपकी जो असाइनमेंट है वो आपकी कंप्लीट होते हैं। और अगर आपको इन असाइनमेंट को नोट डाउन करना है तो आप वीडियो को पॉज करके आप उन असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं। एंड अदरवाइज जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपको इन असाइनमेंट का PDF चाहिए या फिर आपको किसी अदर सब्जेक्ट की असाइनमेंट का PDF चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने डिस्कस करा BLI 223 organizing and managing information के फ्री Solved Assignment 20 से 21 तक के लिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like and अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इसको शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।